Guys, welcome back to our YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty 50 के ऊपर। तो निफ्टी की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है? 17406 के पास निफ्टी बंद हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 17,330 40 के सपोर्ट के पास से हमें एक अच्छी खासी रैली जो है वो निफ्टी के अंदर आती हुई दिखाई दी थी। आज लाइव मार्केट में मैं ऑनलाइन आई थी तब मैंने ये बात कही थी कि निफ्टी का ट्रेंड फिलहाल डाउन ट्रेंड है, लेकिन आपको वेट करना है 17,300 के टूटने का। अगर निफ्टी 17,300 ब्रेक करता है तो यहाँ से डाउन साइड के लिए फर्स्ट जो टारगेट होगा निफ्टी का वो 17,250 और 260 के तरफ होगा। अदरवाइज निफ्टी अगर इस ट्रेंड लाइन से ऊपर निकलता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली होगी और वही हमें देखने को भी मिला। 17,340 ये लाइन मैंने आज मॉर्निंग में लाइव मार्केट में ड्रॉ की थी कि अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है तो ही एक सी साइड की पोजीशन nifty 50 के अंदर बनती है। और ये लेवल मैंने आज मॉर्निंग में ही अपडेट किया था, आप जाकर चेक कर सकते हैं। लाइव लाइव जो वीडियो है वो मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल है। तो आपने जब देखा 340 के ऊपर मार्केट निकला, यहाँ से मार्केट ने कहाँ तक हाई किया था, 17,380 और 390 तक निफ्टी ने हाई किया था। यहाँ से फिर से एक सेलिंग जो है वो मार्केट के अंदर आती हुई दिखाई दी और निफ्टी ने बहुत टाइम तक इस लेवल के पास, आप देख सकते हैं, बहुत टाइम तक इस लेवल के पास टाइम बिताया। यहाँ से एक गिरावट हुई टुवर्ड्स 17,300, लेकिन ये 300 का लेवल निफ्टी ने नहीं तोड़ा। फिर से एक रैली हुई यहाँ पर और निफ्टी ने फिर से हाई किया था 17,380 के तरफ। Then यहाँ पर फिर से एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, सेलिंग हम लोग कह सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर हमें देखने को मिली और प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद फिर से मार्केट अपने इस लेवल के पास आया जो मैंने आज ही सुबह मार्क किया था और आपके लिए बताया भी था कि अगर इस लेवल के ऊपर निकलता है तो सी साइड का ट्रेड बनता है। और वैसे ही हमने देखा निफ्टी ने फिर से एक बारी इस लेवल के ऊपर से हमें एक अच्छी रैली दिखाई। आप देख सकते हैं यहाँ पर निफ्टी ने 300 से एक अच्छी रैली दिखाई, फिर से थोड़ा डाउन साइड के लिए आकर हमें सपोर्ट के पास से एक अच्छी अपसाइड की 17400 के ऊपर की रैली देखने को मिली। लेकिन अभी भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट लेवल है 450 का, जो कि अभी तक पार नहीं हुआ है। और यहाँ पर सिर्फ हम लोग कह सकते हैं अगर निफ्टी 17340 का लेवल नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में होल्ड रखता है तो और एक अच्छी रैली हमें देखने को मिलेगी। तो निफ्टी के लिए कौन-कौन से सेटअप बनते हैं, तो अगर निफ्टी फ्लैट ओपनिंग करता है यहाँ पर 17400 और 300 के पास, ये भी पॉसिबिलिटीज हम लोग बता देते हैं। 17,400 380 के पास अगर ओपनिंग होती है तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है। अगर मार्केट 380 का लेवल तोड़ता है, यानी कि अगर आप देख रहे हैं कि 380 के पास कैंडल्स बन रही है निगेटिव या फिर डाउन साइड के लिए ज़्यादा कैंडल्स ऐसे बन रही है, तो आपको यहाँ पर एक डाउन साइड के लिए ट्रेड लेना है टुवर्ड्स 17,340 के लेवल के लिए। 340 का फर्स्ट टारगेट रहेगा। रिस्की ट्रेडर 17,300 के टारगेट के लिए भी जा सकते हैं। तो दो पॉसिबिलिटीज, दो लेवल्स बताए हैं मैंने। ये पी साइड के लिए था, जो पी का ट्रेड लेना चाहते हैं वो। अगर फ्लैट ओपनिंग होती है तो अगर निफ्टी जो है वो 17,400 380 इसी रेंज में trading कर रहा है और इस रेंज में हमें अच्छी खासी पॉजिटिव कैंडल्स दिख रही है, तो यहाँ पर आप थोड़ा वेट करके 17,410 के ऊपर बाइंग के लिए जा सकते हैं, सीई के ट्रेड के लिए जा सकते हैं। 17,410 के ऊपर निफ्टी यहाँ से 17,450 और 460 का टारगेट हमें दिखाएगा। तो यहाँ पर आप एक सीई का ट्रेड जो है वो ले सकते हैं फ्लैट ओपनिंग में 400 और थ्री थ्री एटी के रेंज में। अगर गैप अप ओपनिंग होती है टुवर्ड्स 450 तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है और रिस्की ट्रेडर्स यहाँ पर एक सेलिंग की पोजीशन ले सकते हैं। 17 450 460 के रेंज में ओपनिंग होती है तो यहाँ पर एक पी साइड का ट्रेड या फिर सेलिंग की पोजीशन बनती है। डाउन साइड के लिए 17410 एंड 17390 का टारगेट रहेगा। अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है और निफ्टी जो है वो 300 340 के पास ही ओपन होता है तो यहाँ पर थोड़ा आपको वेट करना होगा, क्योंकि यहाँ पर मार्केट जो है वो 30 से 40 मिनट्स के लिए कंसोलिडेशन करेगा। अगर 17 300 एंड 340 के रेंज में होता है ओपनिंग तो ही, अदरवाइज यहाँ पर निफ्टी के जो चांसेस है वो ज़्यादा के साइड के 450 के लेवल तक दिख रहे हैं। अगर 450 के ऊपर निकल जाता है तो यहाँ से 550 और 600 तक के लेवल्स जो है वो निफ्टी के अंदर बने हुए हैं। फिलहाल गैप डाउन में ना ही पीई के लिए जाना है ना ही सीई के लिए जाना है, सिर्फ आपको देखना है 300 340 के रेंज में या फिर 350 के रेंज में मार्केट रिएक्शन कैसे दे रहा है, ज्यादा कैंडल्स कौन सी बन रही है, बुलिश कैंडल्स बन रही है, शेडोज क्या है, ये सब आपको देखना है। और लाइव मार्केट में कल भी मैं अवेलेबल रहूंगी। और इसके साथ साथ जो मेरा पब्लिक TELEGRAM CHANNEL है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वो चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। वो फ्री चैनल है, वहां पर ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है। तो उस चैनल पर मैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स ओपनिंग के बाद अपडेट कर दूंगी आपके नॉलेज के लिए। सो, अभी इस वीडियो के लिए इतना ही था। इस वीडियो को अभी इस यहीं पर मैं एंड करती हूँ। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care and trade carefully.